पाठ पंद्रह। प्रशंसा का चक्कर। मुझे बहुत सी चीज़ें प्रिय हैं। कहे तो कुछ के नाम बताऊँ? गुलाब का इत्र, जूही की माला, रेशम का कुर्ता, खोए की बर्फ़ी, दही की गुजिया, असली घी की जलेबी और मगनी पान मिल जाए तो समझ लीजिए कहाँ छाड़ी ही बैठे बैठे बैकुंठा। ब्राह्मण हूँ पर नीरा पेटू नहीं हूँ। मुझे अपनी पुस्तकें भी कम प्रिय नहीं है, लेकिन मुझे पुस्तकों से प्यार है, इसका यह अर्थ भी नहीं कि मैं संसारी नहीं। बीवी, बच्चे, घर बार सभी तो मुझे प्यारे हैं, फिर भी एक वस्तु ऐसी बच जाती है जिसकी इन सब चीज़ों से कोई तुलना नहीं। वह कोई बड़ी वस्तु नहीं, एक छोटी सी बात है। यही अपनी मामूली सी प्रशंसा, बस यही एक चीज़ है जिसे सुनने के लिए मैं क्या नहीं कर सकता, क्या नहीं सह सकता। खाना न दीजिए, कपड़ा न दीजिए, रुपया रोज़गार न दीजिए, लेकिन कृपा करके दिल खोलकर झूठी ही सही मेरी प्रशंसा किए जाइए। मैं आपकी जूतियों का गुलाम हूँ। उस हालत में मुझ जैसा बेदाम का नौकर आप कहीं खोजे भी न पाइएगा। चालीस के ऊपर आयु होती आई सैकड़ों ही दोस्त बने, लेकिन टिके वही जो मेरी प्रशंसा करते रहे। जिसने खरी कही, मैंने उससे अपनी राह गई। क्या बताऊँ, जानता सब हूँ, मगर इस मामले में मानता किसी की नहीं। खरी बात कह सबसे सकता हूँ, लेकिन खरी सुनकर मुझे प्रसन्नता हरगिज नहीं होती। असर मुझ पर मीठी बात का ही होता है। इसे लाचारी कहिए, कमज़ोरी कहिए, चाहे तो बुराई कह लीजिए। हिंदुस्तान में सोने का बड़ा मोल है। लड़ाई समाप्त हुए एक जमाना हो गया, मगर इसके मोल गिरते ही नहीं। कहते हैं प्लेटिनम का मूल्य सोने से भी बड़ा है। रत्न जवाहरातों के क्या कहने, लेकिन मेरी दृष्टि में इन सब का मूल्य प्रशंसा के दो मीठे शब्दों के मुकाबले तीन कौड़ी का भी नहीं। इसलिए मैं प्रशंसक के मूल्य को अच्छी तरह जानता हूँ। क्यों न जानूं? सरकारें भी तो प्रशंसा के बल पर चलती है। सरकार क्या, अगर भगवान को भी प्रशंसकों का टोटा पड़ जाए तो उसकी भी बदिया बैठ जाए। तरह तरह के लालच देकर वह अपने गीत उनसे गवाया करता है। कवियों के साथ भी यही बात है। कवि लोग अन्य जल पर थोड़े ही जीते हैं। ये तो प्रशंसा के पादप है। मिलती रहेगी तो खिलते रहेंगे, नहीं तो कुम्हलाते क्या देर लगती है। इसलिए उस दिन रेल में जब मेरी रचनाओं के एक प्रशंसक अनायास ही मिल गए तो खुशी का ठिकाना न रहा। हम लोग उस दिन गाजियाबाद से दिल्ली लौट रहे थे। गाड़ी में जो साहित्य चर्चा चली तो बात बात में एक महोदय मेरा नाम जान गए। वह स्वयं मेरे पास खिसक आए, कहने लगे, धन्य भाग्य, वर्षों से आपका नाम पढ़ते सुनते थे, बड़ी तमन्ना थी आपके दर्शनों की। क्या कमाल का लिखते हैं आप। आपकी रचनाओं को तो हमने अखबारों से काट काट कर एक रजिस्टर में चिपका रखा है। आपकी रचनाओं के सभी संस्करण हमारे पास हैं।
मेरी पत्नी तो आपकी रचनाओं के पीछे समझिए जैसे पागल है। और तो और मेरी छोटी मुन्नी को भी आपकी कई कविताएँ कंठस्थ हैं। शब्द क्या थे? मानो बूंद बूंद में अमृत भर रहा था। यात्रा की सारी थकान, डिब्बे की ठेल पेल और साहित्य चर्चा से उत्पन्न उमस जैसे सब शीतल, तरल और क्या कहूँ, रसमय हो चला। मेरे मन की बंद कली जैसे खट करके खिल उठी। बगल में बैठे अपने मित्रों की ओर जरा तन कर देखा और महसूस किया कि उन पर ही नहीं, उन अनजाने मित्र की बातों का असर सारे डिब्बे पर बड़ा अनुकूल पड़ा है। कुछ सेकंड में मैं उस डिब्बे का एक महत्वपूर्ण व्यक्ति बन गया। अपनी प्रशंसा सुनकर क्योंकि सज्जन पुरुष संकोच करने लगते हैं, मैंने भी वही कहा, मैं विनयी हो आया। कहने लगा, जी मैं क्या कहूँ, यो ही कुछ लिख विख लेता हूँ। आप जैसे गुणीजनों को कुछ पसंद आ जाए, मेरे लिए यही बहुत बड़ी बात है। विनय बहुत बड़ी बात है। विनय बड़ों को ही शोभा देती है। अनजान मित्र कहने लगे, ज्ञानी ही सहनशील होते हैं। शिष्टता ओछों की बाटें नहीं आती। ओछे बर्तन में पानी छलकता है। मैं हिंदुस्तान के अनेक साहित्यकारों और कलाविदों से भिज्ञ हूँ। मुँह देखी नहीं कहता राम राम, उनमें वह बात कहाँ। आपको तो देखकर ही लगता है जैसे अपने परिवार के ही आदमी है। कहते कहते उन्होंने सिगरेट का पैकेट मेरी ओर बढ़ाया। मैंने विनम्र होकर हाथ जोड़ लिए तो वे कहने लगे, अरे आप सिगरेट नहीं पीते, तब और क्या पीते होंगे? लेकिन इतनी मादक, इतनी सरस चीज़ें आप लिखते कैसे हैं? सच कहता हूँ कि मैं तो जब आपकी रचनाएँ पढ़ने लगता हूँ तो सुध बुध खो बैठता हूँ। आहा, परसों के साप्ताहिक में आपकी वह भ्रमर और कली वाली रचना पड़ी थी। क्या कहने हैं, दिल बाग बाग हो गया। बातों का यह सिलसिला अभी और लंबा चलता, मगर गाड़ी शाहदरा स्टेशन पार कर यमुना के पुल पर आ गई थी। दिल्ली जंक्शन आने ही वाला था। बातों बातों में पता चला कि मेरे मेहमान दोस्त कोलकाता में अपना कोई बड़ा व्यापार चलाते हैं। दो दिन के लिए किसी काम से राजधानी आए हैं। वह जिस होटल में ठहरने वाले थे, उन्होंने उसका पता भी बताया और आग्रह किया कि मैं उनके यहाँ कम से कम चाय पीकर तो अवश्य ही कृतार्थ करूँ। दिल्ली में बसे बारह वर्ष से ऊपर हो गए, लेकिन अभी भी दिल्ली मुझसे कुछ दूर ही बनी हुई है। पुरखे कह गए हैं कि दिल्ली में आदमी को जरा सोच समझकर चलना चाहिए। यहाँ लोगों से व्यवहार करते समय उन्हें बीस बार परखना चाहिए। इसलिए कोई लाख कहे, मैं किसी को अपना घर नहीं दिखाता। मित्र लोग मेरी इस आदत से भली भांति परिचित हैं, लेकिन कुछ अपनी आदत, कुछ पत्नी के अद्वैत स्वभाव और कुछ अल्प बचत योजना का असर कि मित्रों के उलाने और अमित्रों के ताने कभी मुझ पर असर नहीं करते। लेकिन इस बार की बात दूसरी थी, क्योंकि श्रीमती जी मैके पधारी हुई थी और अभी महीने की सिर्फ़ तीसरी ही तारीख थी।
आपसे क्या छुपाऊं? सबसे बड़ी बात यह है कि उन गुणग्राहक मित्र की बातों से अभी मेरी पूरी तसल्ली नहीं हुई थी। परिणाम यह कि एक कदम गलत उठ गया। वैसे ऐसे मामलों में मैं भी उचित अनुचित का जरा कम ख्याल रखता हूँ, लेकिन उस बार न जाने क्या हुआ कि उनके मुख से अपनी शराफत का गुणगान सुनकर मुझे यह उचित नहीं लगा कि अपने शहर में आए हुए एक दुर्लभ पारखी को अपने घर न बुलाकर खुद उनके किराए के होटल में चलकर चाय पीने की धृष्टता की जाए। अगर मैं जल्दी में न होता या मुझे एक बार भी अपनी बात विचार करने का अवसर मिल जाता तो मैं कदापि वैसा नहीं करता। लेकिन गाड़ी स्टेशन पर ठहर गई थी और लोगों के उतरने चढ़ने की रेल पैर फिर से शुरू हो गई थी। इस हड़बड़ी में मैं फंस गया। और क्या बताऊँ, जो अब तक कभी न किया था, वह कर ही डाला। यानी मैंने उन महाशय को अपने घर का पता बता दिया। बड़े तपाक से मैंने कहा, भला यह भी कोई बात हुई? आप हमारे शहर में आए और उल्टे हम आपके मेहमान बने। लाख दिल्ली अब पुरानी नहीं रही, लेकिन ऐसा भी क्या हुआ? आपको मेरा घर पवित्र करना।